हेलो एवरीवन, तो कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। एंड आज इस Video में हम आपको इस दुनिया के Top10 मोस्ट एक्सपेंसिव घर के बारे में बताएंगे। इन घर में क्या-क्या Features हैं एंड ये घर कितने रुपए के हैं, ये सब जानेंगे हम इस Video में। तो आप Video को Last तक जरूर देखना। ज़ेनडू 2.0 ये घर अमेरिका के मशहूर बिजनेसमैन एंड माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ फाउंडर बिल गेट्स का है। 66,000 स्क्वायर फीट में फैले इस आलीशान घर को 2008 में बनाया गया था। इस पूरे घर को आप केवल एक रिमोट से कंट्रोल कर सकते हो, फिर चाहे वो पेड़ों में पानी डालना हो या फिर घर का टेम्परेचर बदलना हो। बिल गेट्स को किताबें पढ़ने का बहुत ज़्यादा शौक था, जिसके चलते उन्होंने घर में एक लाइब्रेरी बनवा रखी है। इस घर के अंदर 24 बाथरूम्स और 7 बेडरूम्स मौजूद हैं। आज के टाइम में इस घर की कीमत 130 मिलियन डॉलर है। पलाज़ो डी अमोरे नवंबर 2014 में बना ये आलीशान घर तिरपन हज़ार स्क्वायर फीट में फैला हुआ है। इस घर के अंदर 12 बेडरूम्स और 25 बाथरूम्स मौजूद हैं। साथ ही एक स्पा, एक बार, मेहमानों की गाड़ी पार्किंग करने के लिए एक बड़ा सा पार्किंग लॉट, घर के ड्राइवर्स के लिए गेस्ट house, नहाने के लिए एक बड़ा सा स्विमिंग पूल, पार्टी करने के लिए एक डिस्को बार और 50 सीटों का एक थिएटर। आपके एंटरटेनमेंट के लिए इस घर के अंदर 15,000 स्क्वायर फीट में एक एंटरटेनमेंट सेंटर बना हुआ है। आज के टाइम में इस घर की कीमत एक सौ पचानवे मिलियन डॉलर है। एलिसन स्टेट 2018 में बना ये घर 15,000 स्क्वायर फीट में फैला हुआ है। इस घर के अंदर 7 बेडरूम, 14 बाथरूम, एक मूवी थिएटर और एक वाइन रूम मौजूद है। ये घर ओरेकल के सीईओ फाउंडर लैरी एलिसन का है। इस घर की कीमत 250 मिलियन डॉलर है। केंसिंगटन प्लेस एक लाख सोलह हज़ार स्क्वायर फीट में फैले इस आलीशान घर को सोलह सौ नवासी में बनाया गया था। सन 1950 में इस घर को पहली बार आम जनता के लिए खोला गया था। उससे पहले इस घर में केवल बड़े आदमी या फिर राजा रानी रहा करते थे। इस घर के अंदर 775 कमरे और एक बड़ा सा आलीशान गार्डन बना हुआ है। आज के टाइम में इस घर की कीमत 260 मिलियन डॉलर है। फेयरफील्ड मैंशन 2003 में बना ये आलीशान घर एक लाख दस हज़ार स्क्वायर फीट में फैला हुआ है। इस घर के अंदर 29 बेडरूम और 35 बाथरूम्स बने हुए हैं। साथ ही 3 डाइनिंग रूम, 3 स्विमिंग पूल और एक प्राइवेट सिनेमा बना हुआ है। और आज के टाइम में इस घर की कीमत 350 मिलियन डॉलर है। विला लेस कैरेडिस 1830 में बना ये आलीशान विला 18,000 स्क्वायर फुट में फैला हुआ है। इस घर के अंदर 14 बेडरूम्स, एक ओलंपिक साइज स्विमिंग पूल और एक बड़ी सी लाइब्रेरी बनी हुई है। इस लाइब्रेरी में 3000 से ज्यादा किताबें रखी हुई हैं। इस घर के अंदर बहुत सी ऐसी पेंटिंग्स रखी हुई हैं जो आज से 100 साल पुरानी हैं, जिसके चलते इन पेंटिंग्स का प्राइस करोड़ों में है। आज के टाइम में इस घर की कीमत 410 मिलियन डॉलर है।
विटन हाइट्स, लंदन 1930 में बना ये आलीशान घर दो लाख अठारह हज़ार स्क्वायर फीट में फैला हुआ है। तीन मंजिल की इस आलीशान इमारत के अंदर 25 बेडरूम और पैंसठ कमरे बने हुए हैं। पार्टी करने के लिए इस घर के अंदर 70 फीट का एक बॉल रूम बना हुआ है। इस घर के अंदर एक गैलरी, एक बड़ा सा हॉल और ड्राइंग रूम जैसी चीजें मौजूद हैं। और आज के टाइम में इस घर की कीमत 450 मिलियन डॉलर है।
villaleopolda 1902 में बना ये आलीशान विला तीन लाख अठारह हजार स्क्वायर फीट में फैला हुआ है। इस विले के अंदर 19 बेडरूम और 14 बाथरूम्स बने हुए हैं। साथ ही इस विले का फर्नीचर बहुत साल पुराना है, जिसके चलते इसकी कीमत लाखों रुपए में है। वर्ल्ड वॉर फर्स्ट के दौरान इस विले को सैनिकों के अस्पताल के रूप में इस्तेमाल किया गया था और आज के टाइम में इस विले की कीमत 750 मिलियन डॉलर है।
antilia 2010 में बना ये आलीशान घर 4 लाख स्क्वायर फीट में फैला हुआ है।
27 मंजिल का ये घर भारत के मशहूर बिजनेसमैन mukeshambani का है।
इस घर के अंदर 10 हाई स्पीड लिफ्ट, एक बड़ा सा मंदिर,
50 सीटों का थिएटर, टेरेस गार्डन,
नहाने के लिए स्विमिंग पूल, एक स्पा और एक बर्फ का कमरा मौजूद है। mukeshambani को गाड़ियों का बहुत ज़्यादा शौक है, जिसके चलते उन्होंने 160 से भी ज़्यादा लग्जरी गाड़ियों को खरीद रखा है। आज के टाइम में इस बिल्डिंग की कीमत 2 बिलियन डॉलर है।
buckinghampalace, इस घर को दुनिया का सबसे एक्सपेंसिव घर माना जाता है। आठ लाख तीस हजार स्क्वायर फीट में फैला ये आलीशान घर 1705 में बना था। इस घर के अंदर 775 कमरे, बानवे ऑफिस और 78 बाथरूम, डाकघर, सिनेमा, स्विमिंग पूल और एक बड़ा सा गार्डन मौजूद है। और आज के टाइम में इस घर की कीमत 5 बिलियन डॉलर है। Video अगर अच्छी लगी हो तो Video पर एक लाइक कर दो। अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो एंड इस Video को अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कर।